हेलो गाइस, मेरा नाम है Ashish Tarasia और मैं गवर्नमेंट का PG college MSc zoology का एक स्टूडेंट हूँ। आज हम Phylum Nemathelminthes के स्पीशीज Ascaris lumbricoides को स्टडी करेंगे, जिसे आप कॉमनली round worm के नाम से भी जानते हैं। तो इस वीडियो में हम इसके क्लासिफिकेशन, इसके हैबिट और हैबिटेट, उसका डिस्ट्रीब्यूशन, उसका कुछ इंपॉर्टेंट कमेंट्स, उसके बाद देखेंगे हम difference between the male Ascaris और Female Ascaris, आप मेल और Female Ascaris को कैसे पहचान सकते हैं और इसके कुछ आइडेंटिफिकेशन। चलिए हम सबसे पहले इसके क्लासिफिकेशन को स्टडी करते हैं। तो देखिए इसका सिस्टमेटिक पोजीशन या फिर क्लासिफिकेशन में सबसे पहले क्या लिखा है, Phylum। लेकिन मैं आपको एक चीज़ एक्स्ट्रा बताना चाहूँगा, ये देखिए, ठीक है, इसके Phylum के ऊपर में भी एक सुपर Phylum आता है। हम नेमेटोहेलमिन्थिस को जब स्टडी करते हैं, इसके ऊपर में भी एक सुपर Phylum आता है। उस सुपर Phylum का नाम क्या है, एस्केल हेलमिन्थिस, ठीक है, एस्केल हेलमिन्थिस, ठीक है। एस्केल हेलमिन्थिस मतलब क्या, वो सारे ऑर्गेनिजम्स को हम सुपर Phylum में रखते हैं जो कि यहाँ पर स्यूडोसिलोमेट्स रहते हैं। अब आपको समझना जरूरी है कि हमारे जो जितने भी फाइलम्स है, Phylum प्रोटोजोआ से लेकर Phylum कॉर्डेटा तक, ठीक है, जो ग्यारह फाइलम्स है हमारे, उसमें क्या है, हमारे बॉडी में क्या रहता है, किसी किसी Phylum में जो डाइजेस्टिव ट्रैक्ट रहता है, जो हमारा डाइजेस्टिव ट्रैक्ट रहता है और हमारे बॉडी वॉल के बीच में भी एक कैविटी प्रेजेंट रहता है। उस कैविटी को हम क्या कहते हैं, सिलोम। हम उसे सिलोम कब कहते हैं, हमारे जो तीन जर्म लेयर्स रहते हैं, तीन जर्म लेयर्स, कौन कौन से, एक्टोडर्म, एंडोडर्म और मेसोडर्म। जब वो बॉडी कैविटी मेसोडर्म के द्वारा घिरे हुए रहते हैं, जब वो बॉडी कैविटी मेसोडर्म के द्वारा घिरे हुए रहते हैं, हम उसे क्या कहते हैं, सिलोम या फिर ट्रू सिलोम। अब किसी किसी Phylum में क्या रहता है, जैसे कि फाइल, Phylum प्लेटीहेलमिन्थिस में वहाँ पर बॉडी कैविटी टोटली ही एब्सेंट रहता है, तो उस केस में हम क्या बोलते हैं उसको, एसिलोमेट्स, ठीक है, उसमें कोई भी सिलोमेट्स प्रेजेंट नहीं रहता। लेकिन हम सुपर Phylum एस्केल हेलमिन्थिस में क्या स्टडी करते हैं, हम इसमें स्टडी करते हैं जितने भी ए स्यूडोसिलोमेट्स वाले ऑर्गेनिज्म। स्यूडो मतलब क्या, फॉल्स सिलोमेट्स। यहाँ पर बॉडी कैविटी डाइजेस्टिव ट्रैक्ट और बॉडी वॉल के बीच में प्रेजेंट तो रहता है, लेकिन वो किसी भी तरीके से मेसोडर्म से घिरा हुआ नहीं रहता है। क्या होता है, किसी भी तरीके से मेसोडर्म से घिरा हुआ नहीं रहता है। ओके, इतना जानना काफ़ी था अपना सुपर Phylum एस्केल हेलमिन्थिस के बारे में। अब हम देखते हैं, इसके आते हैं Phylum जो है किसके बारे में, Phylum जो है Nematoda के बारे में, ठीक है, Phylum Nematoda. तो Phylum Nematoda या फिर इसको हम क्या कहते हैं, नेमेटे हेलमिन्थिस भी कहते हैं। तो नेमेटे हेलमिन्थिस का मतलब क्या, नेमेटे मतलब होता है राउंड, नेमेटा मतलब क्या होता है, राउंड, और हेलमिन्थिस का मतलब क्या होता है, अगर हम वर्ड को देखेंगे, तोड़ेंगे, हेलमिन्थिस का मतलब होता है वर्म, मतलब यहाँ पर हम round worm आप कह सकते हैं, सिलेंड्रिकल बॉडी वाले ऑर्गेनिज्म को स्टडी करेंगे। साथ ही साथ Phylum नेमेटे हेलमिन्थिस में जो डाइजेस्टिव ट्रैक्ट रहता है वो भी कंप्लीट रहता है, जितने भी ऑर्गेनिजम्स रहते हैं यहाँ पर कंप्लीट डाइजेस्टिव ट्रैक्ट हमको देखने मिलता है। आपको समझना जरूरी भी है क्योंकि हम इतना आगे आ चुके हैं Phylum नेमेटे हेलमिन्थिस की तरफ, तो यहाँ पर हमें organ level grade of organisation भी देखने मिलता है। मतलब क्या, यहाँ पर थोड़े थोड़े हमको ऑर्गन्स दिखने चालू हो जाएंगे। ओके, इसका क्लास देखते हैं। क्लास में है फैस्मिडा। क्लास में क्या लिखा है, फ्लैस्मिडा। फ्लैस्मिडा में हम वो सारे ऑर्गेनिजम्स को रखते हैं कि जिसमें फैस्मिडा प्रेजेंट हो। अब आपको समझना जरूरी होता है कि फैस्मिडा होता क्या है। फैस्मिडा को आप इस तरीके से समझिए कि फैस्मिडा कुछ नहीं, एक तरीके का जो सेंस ऑर्गन रहता है। क्या रहता है, एक तरीके का सेंस ऑर्गन जो कि इसके टेल रीजन में किसी एक तरफ से, Opening on either side of tail, किसी भी एक रीजन के टेल के इसके जो ये सेंस ऑर्गन है जिसको हम फैस्मिडा बोलते हैं वो प्रेजेंट रहता है। वो सारे ऑर्गेनिज्म को हम किसमें, इस क्लास फैस्मिडा के अंदर रखते हैं। अब इसके ऑर्डर, ऑर्डर जो है एस्केरॉइडिया। अब आपको क्या समझ में मिलेगा किस ऑर्गेनिज्म को हम इसके अंदर स्टडी करते हैं, वो सारे ऑर्गेनिजम्स जो कि एक तो लार्ज साइज वॉर्म्स होंगे, एस्केरॉइडिया के अंदर लार्ज साइज वॉर्म्स होंगे। दूसरी चीज़ क्या, mouth surrounded by three lips, इनके जो माउथ रहता है ना वो तीन लिप्स से घिरा हुआ रहता है, ठीक है। फिर तीसरा चीज़ क्या, पैरासाइटिक रहते हैं। ये क्या रहते हैं, मोस्टली पैरासाइटिक रहते हैं। किसमें पैरासाइटिक रहते हैं, वर्टिब्रेट्स में पैरासाइटिक रहते हैं। ओके, ये हो गया हमारे classification, phylum nemato, super phylum Aschelminthes, phylum Nematoda, class Phasmida, order Ascaroidea. I hope कि आप सारी बातें नोट डाउन करते जा रहे हैं। हम आज जिस जीनस के बारे में बात करने वाले हैं वो है Ascaris और स्पीसीज जो है हमारा Ascaris lumbricoides. ओके, आप सारी बातों को मेरे साथ साथ नोट डाउन करते रहिए। ओके, अब हम आते हैं इसके किसके ऊपर, क्लासिफिकेशन, या बोल सकते हैं सॉरी क्लासिफिकेशन के बाद हम हैबिटेट और हैबिट और इसके डिस्ट्रीब्यूशन के ऊपर भी आ जाते हैं। चलिए, हैबिट ये जो रहता है हम बोल सकते हैं कि जो वर्टिब्रेट्स रहते हैं मोस्टली मैमल्स, ठीक है, ये जो वर्टिब्रेट्स रहते हैं मोस्टली मैमल्स, उनके स्मॉल इंटेस्टाइन में ज़्यादातर ये पाए जाते हैं। कहाँ पर, ये जो स्मॉल इंटेस्टाइन रहता है, दो इंटेस्टाइन रहता है लार्ज और स्मॉल, इसमें जो ज़्यादातर जो है स्मॉल इंटेस्टाइन में पाए जाते हैं। इसलिए इन्हें कभी कभार gastro intestinal parasite in humans भी कहा जाता है। मैं क्या बोल रहा हूँ, गैस्ट्रो इंटेस्टिनल, ठीक है। गैस्ट्रो इंटेस्टिनल मतलब क्या, जहाँ पर हम हमारा गैस्ट्रिक जो डाइजेस्टिव ट्रैक्ट के बारे में बात कर रहे हैं, ठीक है, किसके बारे में, gastro intestinal parasite of humans, ठीक है, gastro intestinal parasite of humans. आप इसे साथ साथ नोट डाउन कीजिए। उसके बाद इसके डिस्ट्रीब्यूशन को अगर हम देखेंगे तो ये डिस्ट्रीब्यूशन जो है कॉस्मोपॉलिटन रहता है, मतलब ये वर्ल्ड के हर जगह पे मोस्टली पाया जाता है। अगर, अगर स्पेसिफिक रीजन्स देखेंगे तो specially India, China, Korea, Philippines, Pacific islands में ज़्यादातर पाया जाता है, ठीक है। इसके साथ हमारा क्या हैबिटेट डिस्ट्रीब्यूशन भी आपको खत्म होता है। इसके बाद हम चलते हैं अगले पॉइंट के ऊपर जो कि है इसके इंपॉर्टेंट कुछ कमेंट्स के ऊपर, ठीक है। अब आप देखिए, मैं जितना भी अभी बात करने वाला हूँ, मैं कभी भी यहाँ पर मेल Ascaris और Female Ascaris के बारे में अलग से नहीं बताऊँगा आपको। अभी भी हम जितने भी, अ, अ, पॉइंट्स के ऊपर चर्चा करेंगे वो सारे कॉमन फैक्टर्स रहेंगे, ठीक है। वो मेल में भी फीमेल में भी बोल सकते हैं कि एक Ascaris में, एक Ascaris जो रहता है उसका कॉमन फीचर्स कुछ क्या, अ, शो करता है वो हम स्टडी करेंगे। तो ठीक है, सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसके इन्फेक्शन के बारे में देखते हैं। ओके, मैं सबसे पहले किसके साथ चालू करूंगा, इन्फेक्शन के बारे में। इसके इन्फेक्शन का नाम है, आप जानते होंगे बचपन से, क्या हम इसके इंग्लिश में कहते हैं एस्केरियासिस। इसे इंग्लिश में क्या कहते हैं, एस्केरियासिस। आप इसे बहुत कॉमनली जानते हैं Kurmi के नाम से। आपको कुछ याद आ रहा होगा, Ascaris या फिर Kurmi. जी हाँ, ये वही ऑर्गेनिज्म है।
जो ये है, दिखा जाता है कि Kurmi या फिर एस्केरेसिस ज़्यादातर किसमें बच्चों में पाया जाता है, ठीक है। इनके बच्चों में भी दो तरीके से पाया जाता है, किसमें, एक तो होता है इनके लार्वल फॉर्म, इनके जो लार्वल फॉर्म रहते हैं जो कि इसमें इंटेस्टाइन में पाए जाते हैं और मोस्टली इंटेस्टाइन से कहाँ जाते हैं, जो किडनी से, स्पाइनल कॉर्ड है, ब्रेन और मसल्स है, वहाँ पर ये पाए जाते हैं, ठीक है। वहाँ पर ये क्या कॉज कर सकते हैं, जो अगर मान लीजिए किडनी कॉज या फिर इंटेस्टाइन, यहाँ पर क्या कुछ कर सकते हैं, मोस्टली हिम, हिम क्या बोलते हैं, हिमोरेज, हेमोरेज कॉज कर सकते हैं, ठीक है, हीमोरेज कॉज कर सकते हैं, ओके, ठीक है, ये हीमोरेज कॉज कर सकते हैं। अब इसके एडल्ट फॉर्म में क्या बात करेंगे, देखिए हम बात कर रहे हैं कि ये चिल्ड्रन में क्या है, लार्वल फॉर्म में इंटेस्टाइन में प्रेजेंट रहते हैं, इनके किडनी में जा चले जा सकते हैं, स्पाइनल कॉर्ड में जा सकते हैं, ब्रेन और मसल्स में, वहाँ पर क्या कर सकते हैं, हीमोरेज। मान लीजिए इनके लार्वल फॉर्म से ये डेवलप होकर एडल्ट में चले जाते हैं, तो एडल्ट एडल्ट्स में जिस बीमारी का कॉज करते हैं उसे हम क्या कहते हैं, आप इसे, इसे भी नोट डाउन कीजिए, एंटेरिटिस, ठीक है, एंटीरिटिस, एंटीरिटिस कहते हैं हम इस, इस बीमारी को, ठीक है। एंटीरिटिस मतलब क्या होता है, इन्फ्लेमेशन, इन्फ्लेमेशन मतलब क्या, जलन होना, ठीक है, कहाँ पर, गॉल ब्लैडर में, बाइल डक्ट जैसे इलाके में यहाँ पर ये काम करते हैं। अब इसके बाद हमें ये जानना जरूरी है कि ये पेयर्स में रहते हैं, ठीक है, मतलब जो मेल है, फीमेल है, मेल Ascaris है, Female Ascaris है, इसके आगे भी स्टडी करेंगे, क्या करते हैं, पेयर में प्रेजेंट रहते हैं। और इनका जो होस्ट है, जहाँ पर ये इन्फेक्शन कॉज करते हैं ना, बहुत ही स्पेसिफिक होस्ट में कॉज करते हैं, मतलब किसमें भी इसमें कुछ इंटरमीडिएट होस्ट देखा नहीं जा सकता, ठीक है। जैसे हम इसके पहले ही प्रोटोजोआ में देखे थे कि इंटरमीडिएट होस्ट मिलता है, इसमें कोई भी इंटरमीडिएट होस्ट नहीं मिलता। मान लीजिए अगर ये ह्यूमन को इन्फेक्ट करते हैं तो इनका जो, जो एग्स है या फिर जो इन्फेक्टिंग ऑर्गेनिजम्स है वो दूसरे ह्यूमन को ही इन्फेक्ट कर सकता है, या फिर वो दूसरे ह्यूमन्स में भी ही क्या कर सकता है, पनपना चाहता है। जैसे कि अगर मान लीजिए शिप में अगर अटैक करता है तो ये शिप में ही पनपना चाहेगा, ये बहुत ही होस्ट स्पेसिफिक रहते हैं, इसे आप भी नोट डाउन कीजिए, होस्ट स्पेसिफिक, ओके। अब आप देखेंगे एक इंटरेस्टिंग कैरेक्टर, अब जब म्यूजियम में जाएंगे, म्यूजियम स्पेसिमेन में इसको देखेंगे तो इसमें क्या होता है, एंटायर बॉडी में आप नेमेटोहेलमिन्थेस के देखेंगे, पहली बात तो आप देख के जानेंगे कि इसमें तो अपना round worm सिलेंड्रिकल बॉडी, लेकिन दूसरा चीज़ आप देखेंगे इनका जो डॉर्सल रीजन रहता है, डॉर्सल रीजन में एक ना एक लाइन हमको मिलेगा, ठीक है, डॉर्सल रीजन में आपको एक लाइन मिलेगा। साथ ही साथ वेंट्रल रीजन में हमको क्या देखने मिलता है, एक और लाइन इसी प्रकार के, और साथ में क्या मिलने देखने मिलता है हमको, उसके जो वेंट्रोलेटरल पोजीशन, जो लेटरल पोजीशन रहता है, मतलब ये वाला, ठीक है, दोनों साइड का लेटरल पोजीशन में हमको दो दो लेटरल लाइन देखने मिलता है। मतलब मैं कहना क्या चाहता हूँ यहाँ पर कि इनका एंटायर बॉडी जो है चार लॉन्गिट्यूडनल लाइन से घिरा हुआ रहता है, एक मिड डॉर्सल, दूसरा एक मिड वेंट्रल और तीसरा है दो लेटरल वेंट्रल से, मतलब टोटल चार लाइन्स रहते हैं, ओके। इसके बाद हम कुछ और देखते हैं, ठीक है, हम इसके बॉडी के लेंथ के बारे में बात कर लिए, अब हम इसके किसके बारे में बात करते हैं, माउथ के बारे में। चलिए माउथ को स्टडी करते हैं। ये देखिए इनका माउथ जो है, मैं जैसे पहले बता रहा था कि तीन लिप्स से घिरा हुआ रहता है। सबसे पहले आप कैसे लिखेंगे कि ये ट्राई रेडिएट रहते हैं, इनका माउथ जो है try radiate, okay, try radiate का मतलब त्रिकोण, ठीक है, त्रिकोण, ओके, ये पहली बात ट्राई रेडिएट रहते हैं। दूसरी बात क्या, तीन लिप्स से घिरे हुए रहते हैं। देखिए ये पहला, ये दूसरा, ये तीसरा, तीन लिप से घिरा हुआ रहता है। ओके, अब हम देखते हैं कि जो ऊपर वाला लिप है हम इसको कहते हैं मिड डॉर्सल, ठीक है। ऊपर वाले लिप को क्या करेंगे, मिड डॉर्सल, मिड डॉर्सल। अब ये जो नीचे वाले दो लिप है इसे हम क्या कहेंगे, ठीक है, नीचे वाले लिप को हम क्या कहेंगे, वेंट्रोलेटरल्स। क्यों? एक तो वे वेंट्रल वेंट्रल पोजीशन में है ना, नीचे पोजीशन में है वेंट्रोलेटरल, और दोनों साइड में है वेंट्रोलेटरल, इसे क्या कहेंगे, वेंट्रोलेटरल लिप्स। अब आपको जानना ये जरूरी है कि यहाँ पर ये जो तीनों लिप्स रहते हैं यहाँ पर कुछ सेंसरी ऑर्गन्स प्रेजेंट रहते हैं, ठीक है। ये आपको ये डॉट, ये जो आपको डॉट डॉट दिखाई दे रहा है, एक मिनट, ये जो आपको डॉट डॉट दिखाई दे रहा है, ये डॉट दिखाई दे रहा है, यहाँ पर क्या होते हैं, कुछ कुछ इनके सेंसरी ऑर्गन्स प्रेजेंट रहते हैं, जिसे हम क्या कहते हैं, पेपिला। इस ऊपर वाले लिप में सिर्फ और सिर्फ एक सेंसरी ऑर्गन पेपिला करके प्रेजेंट रहता है, ठीक है। लेकिन ये जो दो लिप्स है नीचे वाले, इनमें पेपिला के साथ साथ एक कीमो रिसेप्टर भी प्रेजेंट रहता है। क्या प्रेजेंट रहता है, कीमो रिसेप्टर। आप लिख सकते हैं पेपिला और कीमो रिसेप्टर। तो ये बेसिकली क्या रहते हैं, कुछ नहीं रहते, एक तरीके के सेंस ऑर्गन रहते हैं जो कि टच का काम करते हैं। टच से हमको जैसे ही टच होता है इनको पता चल जाता है, और साथ ही साथ कीमो रिसेप्टर रहते हैं। ओके, इसके साथ आपका क्या होता है, अभी हम लोग जितने भी कॉमन कैरेक्टरिस्टिक्स था वो हम डिस्कशन कर चुके हैं। अब मान लीजिए आप लैब में हैं, वहाँ पर आप मेल को देखेंगे, फीमेल को देखेंगे, तो कैसे पहचानेंगे दोनों में क्या अंतर रहता है, तो उसको स्टडी करते हैं। तो चलिए उस इमेज को देखते हैं। तो चलिए, हाँ ये देखिए, जैसे कि ये मेल और फीमेल है, ठीक है। आपको सबसे पहले ही देखते ये जानना चाहिए कि समझ में आ जाना चाहिए कि जो मेल का जो साइज़ होता है वो फीमेल से छोटा रहता है, ठीक है। वो मेल का साइज़ फीमेल के साइज़ से छोटा रहता है, ठीक है। मेल का साइज़ 15 से 30 सेंटीमीटर, फीमेल का साइज़ 20 से 40 सेंटीमीटर। मैं बोलते जाऊँगा, आप इसे नोट डाउन करते जाइए, ठीक है। दूसरा चीज़, जो मेल का जब टेल रहता है वो कर्व्ड रहता है, ओके, देख सकते हैं मेल का टेल जो रहता है कर्व्ड रहता है, लेकिन फीमेल का एंटायर बॉडी कैसा है, स्ट्रेट है। फीमेल का एंटायर बॉडी क्या है, स्ट्रेट है, कोई भी इनमें कर्वनेस या फिर कोई भी इनका राउंडनेस कोई भी देखने को नहीं मिलता। इसके बाद आप देखने जाएंगे तो इसके मेल और फीमेल में इनके जो एनस पोजीशन रहते हैं, आप बोल सकते हैं इनके जेनिटल जो पोजीशन रहते हैं, जहाँ पर इनका क्या होता है, जो स्पर्म निकलने वाले जो इनके एपर्चर्स रहते हैं, वहाँ पर कुछ हमें डिस्टिंक्टिव फीचर्स देखने मिलते हैं मेल और फीमेल में, ठीक है। हम ये देखिए, ये एक डायग्राम है, ठीक है। इस डायग्राम में अगर देखेंगे आप जान चुके होंगे कि ये मेल पोर्शन होगा ये वाला, क्योंकि ये कर्व्ड टेल है और ये होगा फीमेल, ठीक है। मेल में आप देखेंगे यहाँ पर जो एनस जो रहता है, ठीक है, ये जो एनस रहता है एक चीज़ से रिप्लेस हो जाया रहता है, उस चीज़ को क्या बोलते हैं हम, क्लोकल एपर्चर। क्या बोलते हैं हम लोग, क्लोकल एपर्चर, ठीक है। क्लोकल एपर्चर से रिप्लेस हो जाता है। तो ये क्या रहता है बेसिकली, ये जो डाइजेस्टिव ट्रैक्ट रहता है, ठीक है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट बात बोल रहा हूँ, जो डाइजेस्टिव ट्रैक्ट का एनस रहता है और जो जेनिटल ट्यूब्स रहता है, ठीक है, डाइजेस्टिव ट्रैक्ट का एनस और जो जेनिटल ट्यूब्स का जो उनका एंड पोजीशन जहाँ से स्पर्म्स निकलते हैं, वो दोनों जो जो अपर्चर रहते हैं दोनों ही मिल जाए के एक कॉमन अपर्चर खोलते हैं, जिसे हम बोलते हैं क्लोकल अपर्चर। मतलब यहाँ पर डाइजेस्टिव ट्रैक्ट का एनस और जेनिटल ट्यूब्स का जो स्पर्म वाला निकलने वाला जो ट्यूब्स है वो दोनों ही अपर्चर यहाँ पर साथ में प्रेजेंट रहते हैं। ये हो गया हमारा क्या, मेल का बात, क्लोकल अपर्चर, ठीक है। इस क्लोकल अपर्चर के पास एक तो एनस वाला में जो पोर्शन बोला, दूसरा चीज़ क्या है यहाँ पर आपको देखने मिलेगा पीनल सिटी करके, ठीक है, पीनल सिटी। ये जो पीनल सिटी है, ये जो दो आपको स्ट्रक्चर दिखाई दे रहे होंगे, ये दो स्ट्रक्चर क्या बोलते हैं हम लोग, इसको बोलते हैं आइसोस्पिक्यूल्स। इसको क्या बोलते हैं, आइसोस्पिक्यूल्स, ठीक है। ये देखिए, हाँ, आइसोस्पिक्यूल्स। आइसोस्पिक्यूल्स बेसिकली क्या रहते हैं, ये उस पोजीशन को गार्ड करेंगे जहाँ से ये स्पर्म ट्रांसफ़र करते हैं। जो फीमेल में जो स्पर्म ट्रांसफ़र करते हैं, ये उस फंक्शन के टाइम जो आइसोस्पिक्यूल्स रहते हैं काम में आते हैं। ओके, अब जो बचा हुआ पोर्शन है, जो इस क्लोकल एपर्चर के बचा हुआ पोर्शन है, इसे हम यहाँ पर मेल में टेल कहते हैं। किससे क्या, क्या कहते हैं, टेल। अब फीमेल को देखेंगे तो यहाँ पर इनका एनस, ये देखिए एनस जो है बिल्कुल ही सेपरेट है। ओके, इनका एनस जो है बिल्कुल ही सेपरेट है, और साथ ही साथ इनका जो फीमेल बोल सकते हैं कि जेनिटल पोर है जो है, जो मेल में जेनिटल पोर क्लोकल एपर्चर में मिला हुआ था, लेकिन फीमेल में जो जेनिटल पोर है हमें अलग से देखने मिलता है, ठीक है। इसे हम क्या कहते हैं, जेनिटल पोर वल्वा जो है इनके मिड वेंट्रली कहीं पर लाई करता है, ठीक है, मिड वेंट्रली कहीं पर लाई करता है। ओके, अब हम क्या करते हैं, एक अलग से इसका डायग्राम या फिर पिक्चर देखते हैं। ये देखिए, ये हो गया मेल का मेल Ascaris. यहाँ पर आप क्या देख सकते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं क्लोकल एपर्चर, ठीक है, आपको यहाँ पर बहुत ही साफ और सुंदर तरीके से दिखाई दे रहा है क्या, क्लोकल एपर्चर, और साथ में साथ ये क्या है, पीनल सीटा, जो हम आइसोस्पिक्यूल्स के बारे में बात कर रहे थे ना, ये वो है, ठीक है। ये इनका जेनिटल पोर्स भी है और एनल पोर भी है, दोनों मिलके यहाँ पर है। ओके, ये हो गया हमारा मेल Ascaris. अब आप फीमेल को देखेंगे, ओके, अब आप फीमेल Ascaris को देखेंगे तो ये देखिए यहाँ पर हमको क्या देखने मिल रहा है, ये कहीं पर मिड वेंट्रल रीजन में हमको ये इनका जेनिटल पोर या फिर वल्वा जो है ये हमको देखने मिल रहा है, जिसे हम गोनोपोर भी कहते हैं फीमेल में। ओके, और इसका जो एनस है यहाँ पर कहीं पर जो पोस्टीरियर रीजन में लाई करता है। तो इसके साथ में क्या होता है, आपका मेल Ascaris और फीमेल Ascaris के बीच में आपको जो डिफरेंस है आपको समझ में आ गया होगा, I hope, ठीक है। अब इसके बाद हम चलते हैं एक इंपॉर्टेंट पॉइंट पे जिसका नाम होता है आइडेंटिफिकेशन। हम इसे कैसे पहचानेंगे? आप लैब में देखेंगे तो सबसे पहले इसको देखेंगे कि इनका बॉडी जो है अनसेगमेंटेड रहता है, मतलब अनसेगमेंटेड मतलब इनकी बॉडी जो है डिविजन्स में नहीं बटे हुए होते हैं, पहला चीज़। दूसरी चीज़ क्या, इनका जो टेल जो है मेल में जो, जो मेल पोर्शन रहेगा उसमें टेल जो है कर्व मिलेगा, फीमेल पोर्शन में क्या मिलेगा, स्ट्रेट मिलेगा। तो ये सारे जो चीज़ें हैं हम जितने भी ऊपर डिस्कस कर चुके हैं, जो राउंडेड वॉर्म रहते हैं, ठीक है, राउंड वॉर्म रहते हैं, सिलेंड्रिकल रहते हैं, इनका अनसेगमेंटेड बात रहता है, कर्व टेल जो पॉइंटेड पे टेल रहता है फीमेल में, ये सारी चीज़ों को हम क्या कर सकते हैं, देख के पहचान सकते हैं कि this is an Ascaris lumbricoides. तो I hope कि इसके साथ आपके ये जो कॉन्सेप्ट है कुछ क्लियर हुए होंगे और आपकी स्टडीज़ में भी आपको कुछ हेल्प मिला होगा। तो इसी के साथ ही आपका जो Ascaris lumbricoides है पूरा खत्म होता है। Thank you so very much.